फाइनली वीवो ने अपना एक और नया स्मार्टफोन वीवो का Y300 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ वीवो का ही पॉपुलर स्मार्टफोन वीवो का T3 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में 2500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ वीवो के Y300 5G में Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। सेम यही प्रोसेसर आप लोगों को ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज से कम की प्राइस में Poco M6 Plus 5G में भी देखने को मिल जाता है, जो कि वीवो के Y300 5G का एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट इसका प्रोसेसर, क्योंकि प्राइस इतना ज़्यादा होने के बावजूद भी आप लोगों को एवरेज से भी कम परफॉर्मेंस वाला एक प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से क्लियर विनर निकल के आता है वीवो का T3 5G, क्योंकि एक तरफ वीवो के Y300 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स थर्टी सेवन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G का जो antutu score निकल के आता है सेवन लैक्स फिफ्टीन थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के GFX score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ वीवो के Y300 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 2500 निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है 4400 निकल के आता है, जो कि कम प्राइस होने के बावजूद भी खासकर गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो काफी बेस्ट ही आता है वीवो का T3 5G। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ वीवो के T3 5G में 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और कम प्राइस होने के बावजूद भी डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के Y300 5G में 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। पर प्राइस ज़्यादा होने के बावजूद भी आप लोगों को वीवो के Y300 5G के डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। प्राइस में 2500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। फिर भी दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले में 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। आईपी रेटिंग की अगर बात करी जाए तो उसमें तो बेटर हो जाता है वीवो का Y300 5G, IP64 की रेटिंग देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G में IP54 की ही रेटिंग देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए, वैसे तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसा मेगापिक्सल वाला सोनी का सेंसर देखने को मिल जाता है, पर कैमरे के मामले में भी बेटर हो जाता है वीवो का T3 5G। इसकी एक सबसे बड़ी वजह है कि वीवो के T3 5G के कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से फोर की वीडियो भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। 50 मेगापिक्सल का सोनी का IMX double eight two का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ LED flash light के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ वीवो के Y300 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का सोनी का IMX double eight two का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। प्राइस ज़्यादा होने के बावजूद भी आप लोगों को कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता और फोन के बैक कैमरे से सिर्फ फुल एचडी वीडियो ही आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। 4K वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो उसमें तो बेटर हो जाता है वीवो का Y300 5G, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G में 16 मेगापिक्सल का ही सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो बैटरी तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसी देखने को मिल जाती है, पर चार्जिंग स्पीड के मामले में तो बेटर हो जाता है वीवो का Y300 5G। 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 80 वाट की फ्लैश चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 44 वाट के फ्लैश चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाती है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। वीवो के T3 5G का प्राइस 2500 रुपीज कम है, फिर भी ये स्मार्टफोन खासकर गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में बेटर हो जाता है। डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कम प्राइस होने के बावजूद भी आप लोगों को एक जैसा सोनी का सेंसर देखने को मिल जाता है, पर आप लोगों को वीवो के T3 5G में 4K वीडियो रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी अपने लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी वाला एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग 2500 रुपीज कम खर्च करके वीवो के T3 5G को ही बाई करें।